Hey friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैंने बनाया है बिल्कुल Mumbai Style Vada Pav और उसकी सूखी चटनी। तो चलिए बनाते हैं उसकी रेसिपी। इसके लिए चाहिए हमें Boiled Potato, सूखा नारियल, Peanut, सफ़ेद तिल, सूखी लाल मिर्च, हरी मिर्च, लहसुन की कलियाँ, Curry leaves और फ्रेश कोरिएंडर। तो पहले बनाते हैं उसकी चटनी। तो उसके लिए हमें चाहिए, एक पैन में हम डालेंगे Peanut और एक दो मिनट रोस्ट करने के बाद उसमें डाल देंगे सफ़ेद तिल और सूखी लाल मिर्च। वापस से इसको एक दो मिनट पकाएंगे। उसके बाद उसमें डालेंगे सूखा नारियल और ये बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे ही करना है। और उसी के साथ हम डाल देंगे लहसुन की कलियाँ और इसको ड्राई रोस्ट कर लेंगे। अभी ठंडा करने के लिए मैंने छोड़ दिया है, फ्लेम ऑफ कर लिया है। अभी तब तक हम Boiled Potato है उसको मैश कर लेंगे। अभी हम बनाएंगे वड़ा का मिक्सचर। तो उसके लिए मैंने लिया है एक पैन में ऑयल, उसमें डाला है राई, जीरा और एक पिंच जितनी हींग। उसमें डालेंगे करी पत्ता और जो हरी मिर्च और लहसुन था तो उसको मैंने दरदरा कूट लिया था। अभी इस मसाले को इसमें अच्छे से थोड़ा जब तक कच्चापन नहीं जाता तब तक पका लेंगे। इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे ही करना है। अभी मैंने फ्लेम ऑफ कर लिया है। अभी मैं डालूंगी आधी छोटी चम्मच जितनी हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच जितना धनिया जीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच जितना गरम मसाला। अभी ये इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसमें डाल देंगे उबले हुए आलू और डेढ़ छोटी चम्मच जितना नमक, साथ ही में फ्रेश हरा धनिया और आधी छोटी चम्मच जितनी चीनी। अभी सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इस मिक्सर को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अभी हम इसके छोटे-छोटे गोले बना लेंगे। आपको जितनी साइज़ के वड़े रखने हैं उसी साइज़ के आप ऐसे गोले बना लेना। मैंने सात आठ Midium size के छोटे आलू लिए थे तो मेरे टोटल तेरह गोले बनके रेडी हुए हैं। अभी हम बना लेंगे बेसन का मिक्सर। तो इसके लिए मैंने छः सात चम्मच जितना बेसन लिया है। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको ऐसे मिक्स करते जाएंगे। तो अभी हमारा बेसन का बैटर भी बनके रेडी हो चुका है। अभी मैं इसमें डालूंगी आधी छोटी चम्मच जितना नमक और दो पिंच जितनी हल्दी। मुझे इसमें लाल मिर्च नहीं पसंद तो मैं नहीं डालती हूँ, आपको डालना है तो डाल सकते हो।
अभी हमारा बैटर बन के रेडी हो चुका है तो मैं इसको रखूँगी एक साइड पे। और अभी हम सूखी चटनी को मिक्सी में पीस लेंगे। अभी हमारा जो हमने रोस्ट करके रखा था पूरा मसाला वो ठंडा हो चुका है तो मैंने मिक्सी में डाल दिया है। उसी के साथ डालूँगी दो चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच जितना नमक और एक पिंच जितना ब्लैक सॉल्ट। इसको ऐसे पल्स पे चलाना है, चालू बंद चालू बंद करके इसको पीस लेना है, क्योंकि ये चटनी बिल्कुल दरदरी होती है तो इसको ऐसे ही हमें करना है। अभी हमारी चटनी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है तो मैं इसको निकाल लूँगी अलग एक बॉल में। देखिए बिल्कुल एकदम दरदरी सी चटनी बनके रेडी हो चुकी है। अभी मैंने साइड में ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। अभी जो हमने आलू के जो गोले बना के रखे थे उसको बैटर में पूरा कोट करके हम डालेंगे ऑयल में और हमें बिल्कुल ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे फ्राई फ्राई करना है। दो मिनट में हमारे वड़े बिल्कुल फ्राई हो जाएंगे। अभी हमारे वड़े फ्राई होने को आ चुके हैं। अभी हम इसको निकाल लेंगे। देखिए बिल्कुल ऊपर से ऑयली ऑयली नहीं लगते हैं, बिल्कुल ड्राई ही निकलते हैं। आप बैटर में सोडा मत डालना, सोडा डालते हैं तो थोड़े वड़े में ऑयली ऑयली लगता है। अभी ऐसे ही मैं हरी मिर्ची को भी फ्राई कर लूँगी, उसको बैटर में डाल के ऐसे पूरा निचोड़ के ऑयल में डाल देंगे। अभी एक दो मिनट के बाद हमारी हरी मिर्ची भी फ्राई हो चुकी है। ऐसे ही करके मैंने सारे वड़े बना लिए थे। अभी हम करेंगे Vada Pav. तो पाव में हम ऐसे सूखी चटनी डालेंगे, साथ ही में रखेंगे एक वड़ा और हरी मिर्च। ऐसे ही करके हम Vada Pav बना लेंगे। और मैंने इसको थोड़ा प्याज के साथ सर्व किया था। ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी बन के रेडी हो जा हो जाता है और झटपट से बन भी जाता है। बाकी एक्स्ट्रा कोई मसाले भी नहीं लगते और घर में जो रेसिपी अवेलेबल होती है उसी से ही अच्छे से बन जाता है। आप बिल्कुल ऐसे ट्राई करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरे वीडियो अगर पसंद आते हैं तो उसको लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। और बिल्कुल आसानी से घर पे बन जाता है ये, तो आप बिल्कुल ऐसे ट्राई करना।
और मेरी रेसिपी भी बना के ट्राई करना। Thanks for watching. जय श्री कृष्ण।